golden blood सुनकर ही किसी बेशकीमती चीज़ का एहसास होता है। यह blood का एक दुर्लभ ग्रुप है, जो दुनिया में बहुत कम लोगों का होता है। जिस Blood group को golden blood कहा जाता है, उसका असली नाम आर एच नल है। आर एच नल क्या है और यह क्यों इतना कीमती समझा जाता है कि इसकी तुलना सोने से होती है? आखिर इस Blood group वाले लोगों को क्या खतरा होता है? इन सवालों के जवाब जानने के लिए पहले हमें यह समझना होगा कि Blood group का वर्गीकरण कैसे होता है। Blood जिन लाल रक्त कोशिकाओं से बना होता है, उनके ऊपर प्रोटीन की एक परत होती है, जिन्हें एंटीजन कहा जाता है। ब्लड टाइप ए में सिर्फ एंटीजन ए होते हैं और ब्लड बी में सिर्फ बी, ब्लड ए बी में दोनों होते हैं और टाइप ओ में दोनों नहीं होते। लाल रक्त कोशिकाओं में एक और तरह का एंटीजन होता है, इसे कहते हैं आर एच डी। यह एंटीजन 61 आर एच टाइप के एंटीजनों के समूह का हिस्सा होता है। जब blood में आर एच डी हो तो इसे पॉजिटिव कहा जाता है और अगर न हो तो इसे निगेटिव कहा जाता है। इस तरह के सामान्य Blood group की पहचान करके उनका वर्गीकरण इस तरह किया जाता है: A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative, O positive और ओ निगेटिव। अगर किसी को blood चढ़ाने की ज़रूरत पड़े तो उसके Blood group का पता होना ज़रूरी होता है। अगर निगेटिव ग्रुप वाले शख्स को पॉजिटिव वाले डोनर का blood चढ़ाया जाए तो यह उनके लिए जानलेवा हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उसके शरीर के एंटीबॉडी इस blood को अस्वीकार कर सकते हैं। इस कारण ओ Blood group वाले को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, क्योंकि इसमें न तो एंटीजन ए बी होते हैं और न ही आर एच डी। ऐसे में blood बिना रिजेक्ट किए हुए अन्य ग्रुप वाले blood में मिक्स हो जाता है। इस तरह के खून के जितने भी कॉम्बिनेशन हैं उनमें आर एच नल सबसे अलग है। अगर किसी के रेड ब्लड सेल में आर एच एंटीजन नहीं है तो उसका blood type R H null होगा। पहली बार इस blood की पहचान 1961 में की गई। ऑस्ट्रेलियाई मूल निवासी महिला में यह मिला था। उसके बाद से लेकर अब तक पूरी दुनिया में इस तरह के सिर्फ 43 मामले ही सामने आए हैं। R H null blood type एक वरदान भी हो सकता है और अभिशाप भी। इस तरह से यह यूनिवर्सल blood है जो किसी भी आर एच टाइप वाले या ब्लड टाइप वाले को चढ़ाया जा सकता है, मगर ऐसा बहुत कम मामलों में ही किया जाता है क्योंकि ऐस-, इसे पाना लगभग असंभव है। बेहद दुर्लभ होने के कारण ही इसे golden blood कहा जाता है।